नमस्कार, आज हम आप लोगन के साथ बहुत ही प्यारी से खिचड़ी का रेसिपी शेयर करे जाते हैं। तो अक्सर छोटे बच्चे जो हो खिचड़ी खाना पसंद करें ना, लेकिन यदि इस तरह से आप खिचड़ी बनाए तो छोटे बच्चे भी एक बहुत मन से और प्यार से खा लिया। तो एक खिचड़ी के बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पर कुछ सब्जी है। तो सब्जी में शिमला मिर्च है, गाजर है, गोभी है और हरी मटर है। तो सब्जी आप अपने पसंद के अनुसार कौन सा भी इस्तेमाल कर सकीला। और यहाँ पर सबसे अच्छी बात हमारे पास ये नया वाला चावल है, तो हम लोग के यहाँ धान का कुटाई हो जाले ये मौसम में, तो एक नया चावल से हम खिचड़ी बनाए। तो यहाँ पर एक कप चावल है महीन वाला, इसी से हम खिचड़ी बनाए। तो खिचड़ी बनावे के लिए सबसे पहले मध्यम आंच पर एक मोटी तली का कढ़ाई रख दें और वो कढ़ाई में थोड़ा सा सरसों का तेल डाल दें। और सरसों का तेल डाले के बाद जब सरसों का तेल अच्छा गर्म हो जाए तो उनमें एक छोटा चम्मच के करीब जीरा डाल दें। और जीरा डाले के बाद जैसे ही जीरा अच्छी तरह से चटक जाए तो में एक से डेढ़ चुटकी के करीब हींग डाल दें। हींग डाले से बहुत ही अच्छा सा स्वाद आवेला खिचड़ी में। और अब यहाँ पर हम दो हरी मिर्च का इस्तेमाल कैले हैं। तो बच्चों के लिए जब हम बनाईला तो बहुत तीखा ना डालीला, बस दो हरी मिर्च डालब, आगे लाल मिर्च पाउडर का भी हम इस्तेमाल ना करब। तो बस दो हरी मिर्च जब अच्छी तरह से चटक जाए तो यहाँ पर थोड़ी सा एक महीन कटी हुई प्याज रही है, एक में डाल देवे के है और हल्का सा भून लेवे के है। और जब प्याज हल्की सा भून जाए तब एमें थोड़ा सा कूटी हुई अदरक और लहसुन डाल देवे के। कूटी हुई अदरक और लहसुन का जो स्वाद है खिचड़ी में बहुत ही प्यारा सा आवेला। तो यहाँ पर हम कूटी हुई अदरक और लहसुन डाल देते हैं। और अदरक और लहसुन डाले के बाद भी बहुत देर तक ना भूने के है, बस एक से दो मिनट तक चला के भून लेवे के है। और अब यहाँ पर ये जो हम लोग का गोभी तैयार है कट के ओके में डाल देवे के है। तो गोभी के भूने में थोड़ा सा समय लगेला, इसलिए गोभी के पहले डाली तड़का में और अच्छी तरह से कि थोड़ा सा हल्का भूरा होके तक भून लें। बहुत ज़्यादा ना भूने के है, हल्का सा भूनब तभी भी काम चल जाई। बहुत लोग खिचड़ी के कुकर में बनावे ना, तो कुकर में बनावे से खिचड़ी बहुत ज़्यादा पक जाले, सब्जियाँ बहुत ज़्यादा पक जाले, चावल भी बहुत ज़्यादा पक जाला, तो ओकर स्वाद इतना बढ़िया ना आवत। इस तरह से आप कढ़ाई में या फिर भगोना में खिचड़ी बनाए तो काफ़ी अच्छा स्वाद आई। और यहाँ पर हम लोग का गोभी भी भून चुकल रही है। अब जो बाकी कटी हुई सब्जी है ओके भी इनमें डाल देवे के है और एक भी एक से दो मिनट तक चला के भून लेवे के है। तो सब सब्जियाँ तड़का में अच्छी तरह से भून चुकल हैं, तो इनमें कुछ मसाला मिला लेवे के। तो मसाला में यहाँ पर एक छोटा चम्मच भर के धनिया पाउडर है, आधा छोटा चम्मच जीरा पाउडर है, स्वाद के अनुसार नमक डाल देवे के है और हल्दी थोड़ा सा में बढ़ा के डाली ताकि आपकी खिचड़ी में बहुत ही प्यारा सा रंग आवे। और यहाँ पर हम एक छोटा चम्मच सांभर मसाला पाउडर का भी इस्तेमाल के लिए, यदि आपके पास सांभर मसाला पाउडर होगा तो डाली, न होगा तो रहे दही, कोनो बात ना है, बिना सांभर मसाला पाउडर के भी अच्छी तरह से बन जाई। लेकिन सांभर मसाला पाउडर डाले से एक खिचड़ी में बहुत ही अच्छा सा स्वाद आवेला। और यहाँ पर आ, मसाला के साथ ये सब्जी के एक से दो मिनट तक एकदम धीमी आंच पर भुने के, मसाला डाले के बाद आंच के एकदम धीमी कर देवे के है। और जब एक से दो मिनट तक सब्जी आपको भून के हो जाए मसाला के साथ, तो यहाँ पर ये मटर है, तो ये मटर जो है फ्रोज़न मटर का हम इस्तेमाल कर हैं। यदि आप जैसन ताज़ी मटर होले ओकर इस्तेमाल करब तो थोड़ा सा ओके नमक पानी में उबाल के डाली, नहीं तो फिर खिचड़ी में मटर कड़ी कड़ी हो जाले। और ये सब के एक साथ भुने के बाद अब चावल के धो लेवे के है और चावल के भी इसी में डाल देवे के है।
तो जे गांव से होई तेके पता होई कि नए चावल से जौन खिचड़ी बनेले या फिर खीर बनेले वो काफ़ी स्वादिष्ट होले। काहे से कि नए चावल में माड़ का मात्रा भरपूर होले और वो चावल का स्वाद जौन होला थोड़ा सा मीठा मीठा होला और चावल थोड़ा सा गीला बन के तैयार होला, जौन खाए में काफ़ी स्वादिष्ट लगेला। तो इसीलिए हम नए चावल का इस्तेमाल करें। आप चाहें तो एक बासमती चावल से भी बना सकीला, उससे भी प्यारी सी खिचड़ी बन के तैयार हुई, लेकिन वो थोड़ा सा खिली खिली बन के तैयार होले और नए चावल से थोड़ा गीला गीला बन के तैयार होला, जौन खाए में काफ़ी स्वादिष्ट लगेला। तो यहाँ पर हम लोग का सारा चावल के साथ भून के तैयार हो गया है। अब इनमें पानी डाल दोगे तो पानी का हिसाब देख लें, एक कप चावल है तो इनमें हम तीन कप पानी का इस्तेमाल कर लें। तीन साढ़े तीन कप पानी डाल के यदि आप बनाए तो आपका खिचड़ी एकदम अच्छी तरह से बन के तैयार हुई। और यदि खिचड़ी आप कुकर में बनावत हैं तो दो से सवा दो कप के करीब पानी डालब तो आपका खिचड़ी एकदम अच्छी खिले खिले बन के तैयार हुई। लेकिन हम कढ़ाई में बनावत हैं तो इनमें थोड़ा सा पानी ज़्यादा लगेला, तो यहाँ पर हम साढ़े तीन कप पानी का इस्तेमाल कर हैं। और सबसे आखिरी में इनमें थोड़ा सा धनिया का पत्ता डाल देवे के है और एक छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर भी डाले के है। तो कैमरा में छूट गया है, लेकिन जब भी आप खिचड़ी बनाएं तो सबसे आखिरी में थोड़ा सा एक चम्मच गरम मसाला पाउडर भी डाल दें और अच्छी तरह से ये सब के चला के मिला लेवे के है। और इनमें एक उबाल आवे देवे के है। जब इनमें हल्का सा एक उबाल आ जाए तो एक ढक के थोड़ी देर के लिए पका लेवे के है, कम से कम पाँच से सात मिनट के लिए। तो यहाँ पर एक खिचड़ी के तेज़ आंच पर पकावे के है और जब एक उबाल अच्छा सा आ जाए खिचड़ी में, थोड़ा सा और चला के अच्छी तरह से सब्जियों के मिला लें खिचड़ी में और मिलावे के बाद फिर से एक ढक के पका लें कम से कम चार से पाँच मिनट के लिए। तो चार से पाँच मिनट तक ढक के पकावे के बाद आपका ये खिचड़ी थोड़ी सा गाढ़ी भी हो जाए और चावल भी लगभग पक चुकल है और सब्जियाँ भी हल्की सा पक चुकल है, बस थोड़ा सा और कमी रह गई है, थोड़ी देर में ये पूरा पक के तैयार हो जाए। तो अब यहाँ पर आँच के मध्यम कर देवे के है और मध्यम आंच पर एक ढक के कम से कम तीन से चार मिनट और पका लेवे के है। यदि आपके लगत है कि यहाँ पर आपका चावल ज़्यादा कच्चा रह गया तो आँच के एकदम धीमी कर दें, धीमी आंच पर एक धीरे धीरे पके दें तो जितना ही चावल और सब्जी है अच्छी तरह से पक जाए। तो एक थोड़ा सा और हम ढक के पका लेते हैं, थोड़ा सा इनमें कमी रह गई है। तो अब यहाँ पर हम लोग का खिचड़ी बिल्कुल बन के तैयार हो गई है। नए चावल से यदि आप खिचड़ी बनाए तो आपका खिचड़ी ऐसे ना बन के तैयार हुई, थोड़ी सी गीली गीली बन के तैयार होले, लेकिन खाए में स्वाद काफ़ी अच्छा होला। यदि आप पुराने चावल से इस खिचड़ी के बनाए तो ये खिचड़ी खिली खिली बन के तैयार होले। और अब यहाँ पर गैस के बंद कर देवे के है और गैस के बंद करे के बाद एक खिचड़ी का स्वाद बढ़ावे के लिए यहाँ पर एक छोटा चम्मच भर के हम देसी घी का इस्तेमाल कर ले हैं। यदि आपकी घी का स्वाद पसंद होगा तो खिचड़ी में ज़रूर डालें, काफ़ी अच्छा स्वाद आवेला ये खिचड़ी में। और सबसे आखिरी में यहाँ पर थोड़ा सा धनिया का पत्ता डाल देवे के है। तो जैसे जैसे आपका खिचड़ी ठंडी हुई वैसे वैसे आपका खिचड़ी थोड़ी थोड़ी खिली खिली हो जाले, लेकिन ये पुराने चावल की तरह से एकदम खिली खिली ना बन के तैयार हुई, चावल नया रहा इसलिए खिचड़ी थोड़ी सी चिपकी चिपकी बन के तैयार होले। और अब एक खिचड़ी के सर्व कर लेवे के। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारी खिचड़ी कितना बढ़िया कितना प्यारी बन के तैयार भइल है। और एक खिचड़ी के छोटे बच्चे बहुते मन से खाना।
तो अब की बार मकरसंक्रांति पर एक खिचड़ी के बना के देखी, आपके पूरे परिवार की खिचड़ी का स्वाद पसंद आई। तो उम्मीद है कि आज का वीडियो आप लोगों के पसंद आई हुई अपनी भाषा भोजपुरी में। यदि ये वीडियो आप लोगों के थोड़ा सा भी अपनी भाषा भोजपुरी में पसंद आती है तो वीडियो के लाइक, शेयर और कमेंट कर बिल्कुल भी ना भूलल करें। और यदि चैनल पर नया है, इसने और भी प्यारा प्यारा रेसिपी अपनी भाषा भोजपुरी में देखल चाहते हैं तो प्लीज़ चैनल के सब्सक्राइब कर लें। हमके खिचड़ी का सबसे अच्छी बात ये लगले कि एक खाए के लिए किसी भी अचार, पापड़ या चटनी का आवश्यकता ना है। बिना अचार, पापड़, चटनी के ही खाए में काफ़ी स्वादिष्ट लगेले। हमके तो ये खिचड़ी का स्वाद बहुत पसंद है। आप भी एक खिचड़ी के अवसर पर ज़रूर एक खिचड़ी के बनाई और खाई। तो हम आप लोगों से मिलत हैं फिर किसी अगली नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।